नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है डॉक्टर मीलम शर्मा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि लिउपिजाइम प्लस सिरप का उपयोग किन कंडिशन्स में किया जाता है लिउपीजाइम प्लस सिरप को कैसे लेना चाहिए और लिउपीजाइम प्लस सिरप की वजह से क्या side effects हो सकते हैं और यह भी discuss करेंगे कि लिउपीजाइम प्लस सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए और किन कंडिशन्स में लिउपीजाइम प्लस सिरप को लेना रेकमेंडेर नहीं होता है। लिउपीजाइम प्लस सिरप के अंदर सिंथेटिक डाइजेस्टिव एंजाइम मौझूद होते हैं। Digestive Enzyme हमारे शरीर में भोजन को पचाने के लिए बहुत ही जरूरी होते हैं। हमारा शरीर भोजन को अच्छी तरह से पचाने के लिए Amylage और Lipage जैसे Digestive Enzyme उत्पन करता है। परन्तु जब किसी कारणवर्ष हमारा शरीर परियाप्त मात्रा में Digestive Enzyme नहीं बना पाता है। तब Dr. Liquid Syrup की फोरम में Synthetic Digestive Enzyme लेने की सलाह दे सकता है। लिउपीजाइम प्लस सिरप शरीर के पाचन तंत्र को मजबूत बनाती है। और कार्गोहाइडरेट, फैट और प्रोटीन को शरीर में अच्छी तरह से पचाने में मदद करती है। इसके अलावा लिउपीजाइम प्लस सिरप भूख को भी बढ़ाने में मदद करती है। और जिन व्यक्तियों को टेट भरा-भरा हुआ महसूस होता है। उन व्यक्तियों के लिए भी लिउपीजाइम प्लस सिरप बहुत ही फाइदे मंद होती है। गैस बनने की समस्या को कम करती है। कुछ व्यक्ति पूछते हैं कि क्या लिउपीजाइम प्लस सिरप वजन को बढ़ाती है या नहीं। देखिए लिउपीजाइम प्लस सिरप सीधे तौर पर वजन को नहीं बढ़ाती है। लिउपीजाइम प्लस सिरप केवर आपकी भूख को बढ़ा कर और पाचन तंत्र को मजबूत बना कर वजन को बढ़ाने में मदद कर सकती है। लेकिन लिउपीजाइम प्लस सिरप सीधे तोर पर वजन को नहीं बढ़ाती है। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है, तो खृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें. अब हम दिसकस करेंगे कि लिउपीजाइम प्लस सिरप को कैसे लेना रेकमेंडेड होता है. लिउपीजाइम प्लस सिरप को खाना खाने के तुरंत बाद लेना रेकमेंडे और 18 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को डॉक्टर लिउपीजाइम 2.5 मिली लीटर सिरप को दिन में दो बार लेने की सलाह देते हैं. लिउपीजाइम प्लस सिरप की खुराक उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यत्तियों में इससे अलग भी हो सकती है. इसलिए आपको लिउपीजाइम प्लस सिरप को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना लिउपीजाइम प्लस सिरप को नहीं लेना चाहिए. अब हम डिसकस करेंगे कि लिउपीजाइम प्लस सिरप की वजह से क्य जह से कुछ सामानने साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं। जैसे उल्टी आना, उल्टी आने का मन होना, तवचा पर रैशेस, दस्त और कब्स की समस्या हो सकती है। अब हम डिसकस करेंगे कि लिवपिजाइम प्लस सिरप को लेते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। और किन कंडिशन्स में लिवपिजाइम प्लस सिरप को लेना रेकमेंडेड नहीं होता है। ज्यादा खुराक में लिउपिजाइम प्लस सिरप को लेने से गंभीर स्वास्थय संबंधित समस्याय हो सकती है. इसलिए लिउपिजाइम प्लस सिरप को आपके डॉक्टर द्वारा बताई गई खुराक में ही लेना चाहिए. लिवर और किड्नी की कोई बीमारी होने पर लिउपिजाइम प्लस सिरप की खुराक घटानी पड़ सकती है. इसलिए लिवर और किड्नी की कोई बीमारी होने पर इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए. अगर किसी व्यक्ति को लिउपिजाइम प्लस सिरप या इसके कि इसी भी इंग्रीडेंट से एलर्जी हैं, तो ऐसे व्यक्तियों को लिउपिजाइम प्लस सिरप का सेवन नहीं करना चाहिए, और ऐसे व्यक्तियों को इसके बारे में डॉक्टर को भी पताना चाहिए, अब हम जानेंगे कि क्या प्रेगनेंट महिलाएं और स्तनपान करा रही महिलाएं लिउपिजाइम प्लस सिरप को ले सकती है या नहीं, प्रेगनेंट महिलाओं के लिए लिउपिजाइम प्लस सिरप का सेवन करना रेक में डेड नहीं है, और स्तनपान करा रही महिलाओं को भी डॉक्टर लिउपिजाइम प्लस सिरप को लेने की सलाह कभी देते ह जब लिउपिजाइम प्लस सिरप का देना बहुत ही जरूरी हो इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को लिउपिजाइम प्लस सिरप को लेने से पहले डॉक्टर से परामर्ष लेना चाहिए और डॉक्टर की सलाह के बिना प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को लिउपिजाइम प्लस सिरप को नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका लिउपिजाइम प्लस सिरप से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.